हेलो एव्रीवन वेल्कम टूर यूट्यूब चैनल जेके लिटेस्ट इन्फो तो यहां पर अक्तूबर के एक्जाम की बात हो रही का पर जो जेके सिस्बी क्लास फोर के एक्जाम है वो अक्तूबर में होने जा रहा है तो मैं यहां पर आपको बताना चाहूंगा अगर कैसे प्रिप्रेशन वगेरा कर सकते हैं अगर आपने अभी तक पढ़ना नहीं स्टार्ट किया तो आप कैसे एक्जाम क्राय कर सकते हो वो सब चीज हम डिसकस करेंगे बस आपको वीडियो को लास तक देखना होगा और ज़रूर देखना आपको बड़ी काम की बाते हैं पर अगर अक्तूबर में ही एक्जाम होने जा रहा है अगर किसी बास इस तरह कर डाटा आ गया है तो मैं आपको बचाता हूं कैसे बढ़ना है आप हमारे चैनल पर आओगे यहां पर सबसे पहले आप आओगे रिजनिंग में प्लेलिस्ट में आते हो यहां पर आपको कहीं सारी वीडियोस देखने को मिलेंगी जो आपके काम की वीडियोस हैं यहां पर वो सिरफ 18 से 19 वीडियोस आपके काम की रहने वली हैं सबसे important बात आपको मैं बताना चाहूंगा मान के चलो कि आपके examination जो है वो October 14 को होने जा रहा है अब भी September 14 है October 14 को को a exam होने जा रहा है मान के चलो तब भी आपके पास एक महींने का पूरा पूरा टाइम है यह मान के चलो ठीक है अब मैं उनके coding बता रहा हूँ जुनने अभी पढ़ना स्टार्ट किया है और जुनने पहले से पढ़ना स्टार्ट किया हुआ है उनके तो benefit ही है उनको थोड़ा कम पढ़ना पढ़ेगा है ना तो मैं उनके लिए बता रहा हूँ जोने आज ही पढ़ना साट किया है वो भी कैसे एक्जाम कर सकते हैं एक महिने के बाद एक्जाम है एजूम कर रहो है ठीक है तो आपको अगर एक्जाम करना है दिन में 6-7 गंटे आपको पढ़ना ही होगा 6-7 गंटे का टाइम आप जैसे मर्जी निकालो अगर आपके इंपर जोब बगारा करते हो टाइम नहीं मिल पाता है सुबह जहां पर आप 7 बज़े उड़ते हो आप 5 बज़े उड़ जाओ रात को जहां आप 11 बज़े सोते हो एक बज़े सोने का स्टार्ट कर दो ठीक है इस तरीके से 2-3 गंटे का एक्ट्रा टाम निकालने की कोशिश करो और करना पड़ेगा अगर आपको एक्जाम क्राय करना है एक मेने के लिए आपको तपना पड़ेगा ठीक है अब यहां पर आगी की बात करते हैं यह तो मिना पूताती रीजनिंग का 18-19 वीडियों से जो आपके काम की हैं और पूरा रीजनिंग करवा चुका हूं प्रैक् पर आप कवर कर लोगे पूरा जैसे देखो और प्रैक्टिस कोशन यहां पर सॉल आए एक सेकिंड जैसे यहां पर एक वीडियो थी यहां पर चलो कोडिंग की बात करें आपको दिख रहा होगा और प्रैक्टिस कोशन सॉल अगर ठीक है तो इस तरह से भी करवाय हुए है तो 19 दिनों में तो आप रिजनी कंपलीट कर लो गए एक वीडियो को देखने में कितना ताइम लग जाएगा आपको 30 से 40 मिनिट का टाइम लगने वाला है एक वीडियो को रिजनी के देखने में आपको दिन में 6-7 गंटे पढ़ना है अगर आप 25-30 मिनिट तक भी वीडि तो पढ़ना चोड़ दोगे प्रैक्टिस करना स्टार्ट करो अगर आपको लगता है एक मेने के बाद आपका पेपर है रिजनिंग के 20 मार्क्स आप अराम से ले सकते हो बड़े मज़े से ले सकते हो पैनिक नहीं होना है ठीक है अब आते हैं आगे की तरफ के मैथमेंस की तरफ जिसमें टर लगता अकरीमन स्टुरेट को यहां पर देखो मैं पहले बैसी न्यों आपर की लिए तकीँ यहां पर क्या बर्याता है कि वेटे ज्यादा रहती है जिन टोपिक्स की वेटे ज्यादा रहती है मैं मैं saat में कभर करवा चुक İ जैसे HCF-LCM हो गया, फिर time and work के बात करें, फिर हमारे पास हैं पर LCM-HCF के questions थे, वो तो probability हो गया, average हो गया, percentage हो गया, इस तरह के topics में करवा चुको हूँ, अभी हम बात करें, September 14 की, अभी तक में सब कुछ करवा चुको हूँ, clear हो गया, ये जो syllabus में आपको करवाया है, ये 50% से जदा syllabus करवाया है, clear हो गया, और mathematics पढ़ाना में बंद नहीं किया है, mathematics में continue करूँगा आगे, अभी हिस्टिकर सक्षिन स्टार्ट के हो है, वो भी cover करवाऊंगा, और October के मन्त तक मैं आपको बात बता दूँ, एक से दो topic हम और cover कर लेंगे, mathematics के एक से दो topic को और cover कर लें मतलब एक दिन में ज्यादा वीडियो दलाऊंगा, वो थोड़ी ज्यादा रंबी वीडियो बनाऊंगा, जिससे आपका काम बढ़ा आसान बन जाए, और आपका syllabus करवर हो जाए, अगर मैं average speed से भी चलता जाऊंगा, तो भी एक से दो topic में और cover करवादूगा, जिब तक और एक से दो जब में topic करवादूगा, तो आपके जो वो marks हैं, वो 14 से 15 की category में आ जाएंगे, minimum आपके 14 से 15 marks category बन जाएगे आपके, ठीक है, हालाकि एकर आपका exam होता है, तो मैं थोड़ा और करवाद के जल्दी जल्दी आपका syllabus करवादूगा, अब यहां पर देखो, तो अगर आप एक दिन में एक वीडियो देखते हो, एक दिन में एक वीडियो देखते हो, तीस दिनों में तीस वीडियो पराम से कवर कर सकते हो, बट मैथमेटिक्स का यह है कि अगर आपने आज से ही पढ़ना स्टार्ट किया है, आपने जो एक वीडियो देखी है, उसके उते प्रैक्टिस कोशन भी करो इंबुक बागरा मिलती है जाम पर क्लास फोर के लाव गश्चन्स होते हैं उनके प्रैक्टिस बगारा करो आदा किंड़ आप आप दिन में आप 2ड़ बीडियो फिर फॉर है तो एक भी चैप्टर के तीन चार वीडियो जेना तो एक दिन में कम लगेगा और प्रैक्टिस में जब द्यान दो अगर एक दिन में मैथमेटिक्स की दो वीडियो देखो के दो जो रिलेटिड ही हैं तो मान के चलो मैथमेटिक्स जो है वो 18-20 दिनों में आप अराम से कंप्लेट कर लोगे और बागी के 10 दिनों में पर रिविजिन करना स्ट बाट कर लो वैसा काम भी आप कर सकते हो तो मैथमेटिक्स की आपके 20 मार्क में अगर अक्टूबर में ही ओता है तो तब भी आपका 20 मार्क चन करवादू गांगा अगर अग्जमेशन नहीं घोता है तो भी अगर अग्जदीन कर घेंगे तो एंग्मेटो पर तक 14 से 15 मार् इसी स्पीड से चलते जाएंगे अगर examination नहीं होता है इसी स्पीड से चलते जाएंगे तो भी पंदर नंबर तक आप मान के चल सकते हूं कि mathematics करवा दूँगा 35 marks तक मैंने complete करवा दे ठीक है और अगर मान के चलो मान के चलो कि अगर मैं आपको लगता चीट कर रहा हूं mathematics नहीं करवाओंगा तो 10 plus marks तो अब भी भी है ही ना इतनी वीडियोस अप्लोड है ही है 30 marks आपके अब भी confirm है 100 marks को पर रहने वाले हैं आगे चलते हैं बागी बात कर लगे अगस्त के थोड़े से होंगे तो मैं क्या काम करना शाट करूंगा मान कि लोगा 14 aqtober का एक्जाम है तो मैं क्या करूंगा 3rd या 4th अक्तूबर से क्या करूंगा आपको मैं मंत्ली करेंड इफेर्स करवाना स्टार्ट कर दूँगा जैसे अगस्त के important current reference पूरे मंत के अभी हमने यहां पर क्या स्टार्ट किया हुआ है आपको इंडियन हिस्ट्री देखने को मिल रहा होगा इंडियन हिस्ट्री हमने स्टार्ट किया है और एक हफ्ते में इंडियन हिस्ट्री हमारा कंप्लीट हो जाएगा एक हफ्ते में इंडियन हिस्ट्री हमारा कंप्लीट हो जाता ताइम नहीं लगाँगा जैसे वह तीन से चार जिनों में कंप्लीट करवाद दूँगा जैसे एक दिमें एक वीडियो बनाऊंगा वह 40-50 मिनिट की वीडियो बन जाएगी इस तरह से करके वह जल्दी करवाद दूगा और इंट्रेस्टिंग होगा बोरिंग नहीं करन कोन है कहांगे वह चीफ निस्टर कोन है कहांगे गवर्नर कोन है डैम वगएर वह सब चीजें हलाकि मैं आपको सब कुछ करवाऊंगा वह लेकिन आपको मैं बता रहा हूँ अगर आपको डर लग रहा है तो अपने लेवल पर वह सब पढ़ना स्टार्ट कर दो क्योंकि 5-10 कोशिंस वैसे भी आपके आएंगे 5-10 मार्ग साप वहां से भी कंफर्म करवा सकते हो अपने ठीक है इंग्लिश सक्षिन की बात करें इंग्लिश का भी हमने चोटा सा पोशिन स्टार्ट किया था जिसमें अभी तक है स्टार्ट किया था हमने आर्टिकल्स वगरा पर इसनी के लेके चलूँ सिर्फ दस नमबर ही मैथमेटिक्स के लिए चलूँ और साथ से आठ नमबर में अगर हिस्ट्री के लेके चलूँ मतलब जनरल करेंट अगर में यह नमबर लेकर चलूँ तो आपके 40-42 मार्ग का अभी तक पेपर कंफर्म हुआ है 100 मार्क में से आ लेकर आउंगा कि अगर आपका अगर आपको में चलता जाए तो गरांटी देता हूगा आपको अजलेवरस में कंप्लेट करवा दूँगा बैटमेकर इसी स्पीट से चलता जाओंगा उसके कोर्डिंग बता रहा हूं और अभी मैं आपको बता रहा हूं फोड़ीटू माक्स का है स्टैटिक जी कि आप अपने लेवल पर पड़ रहे होगे तो आठ से 10 माक्स अपने अपने लेवल पर अपकर रहे होगे तो वहां से सब्सक्याख माक्स क्रे법 बताते हैं अब मैं आपको बताता हूँ यह सब्सक्रे अपना क्या बोलते हैं मह्तेमेटिक से अपने कि 10 गये थे हलांकि एक मेहन में mathematics से 10 नमर का syllabus में और करवा दूँगा तो वो भी IID ने किया है उसकी tension मतलो अब reasoning का syllabus complete है mathematics भी complete हो जाएगा English का 50% ज़ादा cover करवा दूँगा general advice में current affairs चल रहे हैं history complete करवा दूँगा और बाकी topic भी complete करवा दूँगा बिल्कुल भी panic अपने नहीं होना है अब यहां पर बात है थे examination ही देखो यहां पर आपको पता है कि अभी हमारे चम्मु कश्मीर में कुछ भी हो जाए यहां पर लोगों को show करना है कि हम यहां पर development वगरा कर रहे हैं उनको बताना ही बताना है कि हम लोगों की development कर रहे हम तुम्हारे लिए कितना काम कर रहे हैं आपको पता होगा अभी जीक SSB का जब notification वगरा नहीं आया था official notification नहीं आया था उसे पहले भी कितने सारे interview वार चल रहे थे कि हम examination ला रहे हैं हमने का कर दिया है इतने vacances लानी है यह यह department है हमने फास्ट एक मोड़ पर डाल दिया है हमने department को बोल दिया कि आप लिस्ट वगर त्यार करो अभी form नहीं निकले थे एतने सारे बाते वहां बाधा चल रहे ही यहां यूध को बताना था कि हम करते हैं तो अब जब बहात हरी है में exam देने कि की हम इतने चाम होने जा रहा है तो क्या वह सरकार की बात कर रहें किसी के भी administration की बात करें तो क्या वह वह बताने की कोशिच नहीं करें है, हम आपके लिए इतना काम कर से है, कि यह नहीं आएगा आपके लिए यह यह काम कर रहे हम आपके लिए इस तरह से काम कर से इतनी तारिक तक आपके इग्जाम होने के चांसले ही बगर लें एगर आगर वह पहले शो कर रहे थे जब फॉर्म नहीं आपको पता colleges वगरा में भी examination वगरा चल रहे हैं एग्णू के भी examination वगरा होने और paper आपके off-line वगरा चल रहे हैं center भी तो चाहिए paper देने के लिए यह वैसी examination होते जाएंगी वो भी possible नहीं है ठीक है और corona की cases आपको पता कितने बढ़ते जा रहे हैं यहां पर हला कि जो भी है उसका relation वगरा वो मैंने relate करने के आपके कोशिश कर रहा हूं बैट मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि मेरे recording जो मुझे लगता है मुझे नहीं लगता कि आपके October मन्त में examination होगी हला कि क्या पता होगी जाए बट मैं अपने view बता रहा हूं मुझे नहीं लग बट मुझे मेरे recording मुझे यह लगता है कि जब भी आपके examination होना होगा पहले शोर पढ़ जाएगा कि हाँ आपका हम यह काम कर रहे हैं वह काम कर रहे हैं आपको पहले बताने की कोशी ज़रू करेंगे मैं उसके recording बोलो कि आप examination October में नहीं होने वाल है और जो भी आपको data मिल बात करें कोई famous newspaper है अगर उसमें कोई article चपता है ना print होता है कि हाँ जेके SSB ने यह का है कि examination वगएरा होंगे उस बात पर ट्रस्ट करो उस बात को यकीन करो या कोई बड़ा media challenge हमारे जम्मुकिशमीर का जो यह बात बोलता है उसकी बात पर ट्रस्ट करो क्योंकि इन पर sources गर रहते हैं या फिर official website में जेके SSB आता है तो आपको मानना ही पड़ेगा इस तरह की चीज़ों पर ट्रस्ट वगएरा किया करो बागे फालतों का panic होने के जरूरत नहीं है कि हाँ इन्होंने क्या दिया तो exam होगा ही होगा बागी लोग यहां पर को judge वगएरा नहीं लग कर रहा है तो आपने preparation किस हिसाब से करनी है वो मैं आपको अभी बता भी चुका हूँ तो पैनिक होने के जरूरत नहीं है अगर अक्तूबर में बिग्जाम होता है तो मैं आपको बता चुका हूँ किस तरह साब को preparation करनी है और भाद में होता है तो हम slow and steady winds तरे सोले फंडे स से चले रहे हम आपकी preparation बगारा करवा देंगे और मुझे पर trust रखना अगर मैंने आपको कहा है कि preparation complete करवाऊंगा तो जरूर complete करवाऊंगा किसी भी तरह का doubt होगा comment section में comment करके जरूर पोचना thank you जाइन